See season one episode one. Episode शुरू होता है और एक आवाज़ हमें बताती है कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में एक जानलेवा वायरस की वजह से ह्यूमंस की पॉपुलेशन घटकर सिर्फ 20 लाख रह गई। जो ह्यूमंस वायरस को सर्वाइव कर गए वो अंधे हो गए और अब प्रेजेंट में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी से कई सेंचुरी आगे लोग जंगलों में कबीलों और विलेजेस के रूप में रहते हैं और लोगों ने अपने अंधेपन के साथ जीना सीख लिया है। अब क्योंकि सभी अंधे हैं तो इसलिए कुछ लोगों के दूसरे सेंसेस सुपरनेचुरल लेवल तक एक्टिव हो गए हैं। जैसे कुछ लोगों को कई किलोमीटर दूर तक की चीजें स्मेल हो सकती हैं और इस तरीके के लोगों को स्कैंटियर कहते हैं। कुछ लोग कई किलोमीटर दूर तक लोगों को सुनकर ये बता सकते हैं कि लोगों की संख्या कितनी है और वो कितनी दूरी पर हैं और ऐसे लोगों को आयुरा कहा जाता है। कुछ आयुरा ये भी बता सकते हैं कि कौन झूठ बोल रहा है और कौन सच बोल रहा है। कुछ इंसान ऐसे भी हैं जो लोगों के मन को पढ़कर उनकी फीलिंग्स को जानकर ये बता सकते हैं कि उनके अंदर गुस्सा है या किसी तरीके का लालच है या फिर वो किसी से नफरत करते हैं या नहीं। और इन्हीं कुछ स्पेशल लोगों में से एक पेरिस नाम की औरत भी है जो फ्यूचर देख सकती है। अब इस समय में देखने की इच्छा रखना या फिर उसके बारे में बात करना भी पाप माना जाता है, क्योंकि अब लोग मानते हैं कि उनके पूर्वजों के देखने की पावर की वजह से ही उनका विनाश हुआ था और पुराने इंसानों का जो ज्ञान था वो शैतानी ज्ञान था जो सब कुछ बर्बाद कर देगा। इस टाइम में लोग ऐसा इसलिए सोचते हैं क्योंकि उनके पूर्वजों ने यही बताया है। असल में वायरस से सर्वाइव करने के बाद लोगों ने अपनी आने वाली जनरेशन को ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि उन्हें पता था कि अब वो कभी देख नहीं पाएंगे और जब इंसान देख नहीं पाएगा तो वह किसी भी तरीके के वायरस को फिर से बना नहीं पाएगा। और अब इसी वजह से अगर कोई देखने वाला बच्चा पैदा भी होता है तो उसे मारने के लिए क्वीन के विच हंटर की आर्मी उस बच्चे के पूरे गांव को जलाकर राख कर देती है और उन देखने वाले बच्चों के साथ साथ उस बच्चे के पूरे गांव को मिटा देती है। अब उस आवाज के इतना बताने के बाद एपिसोड शुरू होता है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के कई सेंचुरी आगे से और लोकेशन होती है आज के पेंसिल्वेनिया का एलेगेनी काउंटी। और अब इस टाइम पर पेंसिल्वेनिया को पयान किंगडम और एलेगनी को एल्कनी विलेज बोला जाता है। अल्कनी विलेज पयान किंगडम के बॉर्डर पर बना हुआ है और हकीकत में भी एलेगनी काउंटी पेंसिल्वेनिया के बॉर्डर पर ही है। अब हम देखते हैं कि एक तरफ तो अल्कनी विलेज में विलेज के सरदार बाबा बोस की पत्नी मागरा के दो बच्चे होते हैं, जिनमें से एक लड़का और एक लड़की होती है। लेकिन इनका पिता असल में बाबा बोस नहीं बल्कि एक देखने की शक्ति रखने वाला इंसान होता है जिसका नाम जेरामेराल होता है। असल में मागरा हाल ही में किसी अनजान जगह से एल्केनी विलेज में आई थी और जब मार्गरा एल्केनी विलेज में आई होती है तो वो ऑलरेडी प्रेग्नेंट थी और क्योंकि बाबा बोस के पास कोई बच्चे नहीं थे तो इसलिए बाबा बोस ने मार्गरा से शादी करके उसे प्यार और प्रोटेक्शन देने का फैसला करा। और अब क्योंकि जेरामेराल देखने की शक्ति रखता था तो उसके बच्चे भी देखने की पावर रखते थे और क्योंकि इस टाइम पे देखने की पावर रखना शैतानी शक्ति माना जाता था तो इसलिए देखने की पावर रखने वाले बच्चों को भी शैतान की औलाद माना जाता था। और अब इसी वजह से जैसे ही ये बच्चे जन्म लेते हैं वैसे ही विच हंटर अल्कनी विलेज पर हमला कर देते हैं। विच हंटर को मार्गरा की लोकेशन और उसके बच्चे देख सकते हैं ये जानकारी अल्कनी विलेज के एक लड़के गैदर बख्श ने दी थी। उसने ऐसा इसलिए करा था क्योंकि जब बाबा बोस विलेज का मुखिया बना था तो बाबा बोस के मुखिया बनने को लेकर गैदर बख्श की मां ने बगावत करी थी और फिर बगावत की वजह से ही गैदर बख्श की मां को सजा के तौर पर जलाकर मार दिया था।
गैदरबख्श की माँ बाबा बोस का विरोध इसलिए कर रही थी क्योंकि बाबा बोस भी अल्कनी विलेज में कहीं अनजान जगह से ही आया था और वो कभी भी अपने पास्ट के बारे में कुछ भी नहीं बताता था। लेकिन क्योंकि बाबा बोस ने विलेज के लिए मेहनत करी थी, विलेज के लिए काफी सारा काम करा था, तो इसलिए विलेज के लोगों ने बाबा बोस को अपना सरदार बना दिया था। और तब से लेकर अब तक गैदरबख्श अपनी माँ की मौत का बदला लेने के लिए अपनी मौसी जो कि उसकी लवर भी थी उसके साथ मिलकर सही समय का इंतजार कर रहा था और अब देखने वाले बच्चों की वजह से ही उसे वो मौका मिल गया था। अब इसके बाद हम देखते हैं कि विच हंटर और एल्कनी के लोगों के बीच एक घमासान लड़ाई होती है, लेकिन क्योंकि विच हंटर नंबर में बहुत ज्यादा थे तो इसलिए फाइनली बाओबोस चट्टान से बनी प्रोटेक्शन वॉल को यानी कि सुरक्षा दीवार को गिरा देता है। दीवार के गिरते ही विच हंटर चट्टानों के नीचे दबकर मर जाते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं कि आयुरा बताती है कि जितने विच हंटर्स को हमने मारा है वो तो नंबर में काफी कम थे और नदी के दूसरी तरफ विच हंटर की इससे कहीं ज्यादा बड़ी आर्मी खड़ी हुई है। आयुरा की बात सुनने के बाद बाओबोस समझ जाता है कि विच हंटर जानते थे कि आखिर में जब एल्कनी विलेज विच हंटर से जीत नहीं पाएगा तो वो अपनी सबसे मजबूत दीवार को गिरा देगा और क्योंकि विच हंटर्स के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट दीवार ही थी जो कि गिर चुकी थी, तो अब वो आगे बढ़ना शुरू करेंगे और वो जल्दी ही विलेज में पहुंच जाएंगे। और ये आइडिया भी उन्हें गैदर बख्श ने ही दिया था। अब विलेज में वापस आने के बाद एक तरफ तो बाबा बोस अपनी पत्नी और बच्चों से मिलने के लिए जाता है, वहीं दूसरी तरफ विलेज की पार्लियामेंट बाबा बोस के बिना ही ये फैसला कर लेती है कि वो अपने विलेज को बचाने के लिए मार्गरा और उसके बच्चों को विच हंटर्स को सौंप देंगे। और अब मार्गरा और उसके बच्चों को पकड़ने के लिए पूरा विलेज बाबा बोस के पास आ जाता है और अब बाबा बोस अपने खिलाफ होती बगावत को देखकर अपनी पत्नी और अपने बच्चों को बचाने के लिए विलेज वाले लोगों के खिलाफ खड़े होकर उनसे लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। और अब बाबा बोस को ऐसा करता देख और उसकी हिम्मत को देख एल्गनी विलेज की आर्मी का क्वार्टर मास्टर आर्का आयुरा जिसका नाम इलवान था वो और विलेज की प्रीस्ट जिसका नाम द ड्रीमर था उसकी बेटी बोलायन जो कि एक शैडो थी वो भी बाबा बोस के सपोर्ट में आ जाती है। अब यहाँ मैं आपको बता दूं कि शैडो ऐसे इंसान को बोलते हैं जो बिना किसी को महसूस हुए उसके नजदीक रहकर उसकी जासूसी कर सके सीक्रेटली। और एल्केनी विलेज में इस तरीके की सिर्फ एक ही लड़की है जिसका नाम बोलोयन है और उसका ये राज सिर्फ उसकी माँ जानती थी। अब जब विलेज आपस में बंटने लगता है और एक दूसरे को मारने के लिए तैयार खड़ा होता है तभी वहां पर पेरिस आ जाती है जो सबको बताती है कि ध्यान से देखो बारिश रुकने वाली है और विच हंटर्स ने आधा रास्ता पार कर लिया है। तो अगर किसी को लगता है कि वो बच्चों को विच हंटर्स को सौंप कर अपनी जान बचा लेगा तो वो गलत है, क्योंकि विच हंटर पूरे के पूरे गांव को जलाकर राख कर देंगे और औरतों के रेप करेंगे। लेकिन हम यहाँ से निकल सकते हैं, खाई के पास एक ब्रिज बना हुआ है, हम उस ब्रिज की मदद से खाई को पार कर सकते हैं और अपनी जान बचा सकते हैं। पेरिस की बात सुनकर द ड्रीमर उससे बोलती है कि हम एल्कनीज यहाँ पर सदियों से रह रहे हैं, यहाँ पर हमने कोई ब्रिज नहीं देखा। द ड्रीमर की बात सुनकर पेरिस जवाब में बोलती है कि पहले नहीं था लेकिन अब वहाँ पर ब्रिज है और अगर वहाँ पर ब्रिज नहीं भी हुआ तो भी अपना रेप करवाने से तो अच्छा है कि खाई में कूद कर जान दे दें। अब पेरिस की बात सुनकर पूरा विलेज खाई की तरफ बढ़ने लगता है। जब पूरा विलेज खाई की तरफ बढ़ रहा होता है तो रास्ते में बाबोस पेरिस से पूछता है कि तुम्हें कैसे पता कि खाई के पास कोई ब्रिज बना हुआ है। बाबोस की बात सुनकर पेरिस जवाब में बोलती है कि तुम्हारे बच्चों का जो असली पिता है उसने मुझे ये रास्ता बताया था और उसी ने वो ब्रिज वहां पर बनाया है। अब इसके बाद पेरिस जेरामिराल के छोड़े गए निशानों को फॉलो करते हुए फाइनली ब्रिज तक पहुंच जाती है। अब यहाँ मैं आपको बता दूं कि सी की कहानी में डायरेक्शन बताने के लिए बजने वाली घंटी जैसी चीजों का इस्तेमाल होता है।
और इन घंटियों के साथ बांधी जाती है एक रस्सी जिसके अंदर गांठ लगी होती है। ये गांठ लगी रस्सियां पेपर पर लिखे हुए वर्ड्स की जगह पे इस्तेमाल की जाती हैं। आप इस कहानी के अंदर जहां भी मैसेज भेजने की बात सुनोगे वहां पर इसी तरीके की गांठ लगी हुई रस्सियों का इस्तेमाल होगा। अब एक तरफ तो पूरा विलेज खाई को पार करने के लिए ब्रिज को क्रॉस करने लगता है और इसी खाई को पार करने के चक्कर में विलेज के दो लोग ब्रिज से फिसल कर नीचे गिर जाते हैं और उनकी वहीं पर मौत हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ विच हंटर्स विलेज के अंदर पहुंच जाते हैं, लेकिन जब वो वहां पहुंचते हैं तब उन्हें वहां कोई नहीं दिखाई देता और अब विलेज खाली होने की वजह से विच हंटर्स का कमांडर तमाती जून गैदर बख्श को अपने पास बुलाता है और उस पर गुस्सा करते हुए उसे पूछता है कि तुमने तो कहा था कि लोग विलेज के अंदर ही होंगे, लेकिन यहाँ पर कोई नहीं है, तो बताओ वो लोग कहाँ पर गए। गैदर बख्श तमाती जून की बात सुनकर उससे बोलता है कि अगर कोई विलेज के अंदर नहीं है तो सारे के सारे लोग खाई के पास गए होंगे, क्योंकि विलेज के लोगों के पास खाई में कूदने के अलावा कोई भी रास्ता नहीं है। और अब जब तमाती जून और गैदर बख्श आपस में बात कर रहे होते हैं तभी तमाती जून के एक आदमी को दो बच्चों की रोने की आवाज सुनाई दे जाती है। और अब जैसे ही तमाती जून को ये बात पता चलती है कि उसके एक साथी को दो बच्चों की रोने की आवाज सुनाई दे रही है और ये आवाज खाई के पास से आ रही है, तो वैसे ही तमाती जून अपने विच हंटर्स के साथ ब्रिज के पास पहुंच जाता है। और अब ब्रिज के पास पहुंचने के बाद तमाती जून को बच्चों के रोने की आवाज फिर से सुनाई देने लगती है। और अब यहाँ पर तमाती जून ये बात समझ जाता है कि यहाँ पर जरूर कोई ना कोई ब्रिज बना हुआ है। और अब क्योंकि गैदर बख्श ने ब्रिज के बारे में तमाती जून को नहीं बताया था, हालांकि उसे भी ये बात नहीं पता थी, लेकिन तमाती जून को लगता है कि गैदर बख्श ने उससे ये बात छुपाई थी, तो इस वजह से तमाती जून गैदर बख्श को डराते हुए धमकाते हुए उससे बोलता है कि तुमने मुझे ये बात तो नहीं बताई थी कि खाई के पास ब्रिज बना हुआ है। और अब जैसे ही गैदर बख्श को ये बात पता चलती है कि खाई के पास ब्रिज बना हुआ है, वैसे ही गैदर बख्श तमाती जून को कन्विंस करते हुए ये बोलता है कि मुझे भी नहीं पता था कि यहाँ पर कोई ब्रिज बना हुआ है, हम एल्कनीज यहाँ पर सदियों से रह रहे हैं, लेकिन हमने यहाँ पर आज तक कोई ब्रिज नहीं देखा। और अब इसके बाद तमाती जून गैदर बख्श से बोलता है कि एक काम करो, पहले तुम ब्रिज क्रॉस करो, उसके बाद मैं और मेरे लोग आएंगे। तमाती जून ऐसा इसलिए बोलता है ताकि अगर ब्रिज कमजोर हुआ तो तमाती जून और उसके लोग मारे नहीं जाएंगे, सिर्फ गैदर बख्श मारा जाएगा। और अब जैसे ही गैदर बख्श ब्रिज पर चलना शुरू करता है, वैसे ही बाओबोस ब्रिज की रस्सियों को काटने लगता है। रस्सियों को कटता देख गैदर बख्श अपनी पहचान बताते हुए रस्सियां ना काटने के लिए बोलता है। और अब जैसे ही बाओबोस को ये बात पता चलती है कि उसका एक साथी ब्रिज पर अभी भी है, तो वैसे ही वो ब्रिज को काटना बंद कर देता है। और अब जैसे ही गैदर बख्श ब्रिज को क्रॉस कर लेता है, वैसे ही बाओबोस फाइनली ब्रिज को कट कर देता है। और अब ब्रिज के कट होते ही तमाती जून के हाथ से पूरा का पूरा विलेज निकल जाता है। और अब विलेज के हाथ से निकलने के बाद तमाती जून अपनी रानी क्वीन काने को ईगल की मदद से एक मैसेज भेजता है। इस मैसेज में तमाती जून बताता है कि जरा मेराल के बच्चों का जन्म हो चुका है और वो हमसे बचकर निकल गए हैं। और अब हम मैसेज देने वाले ईगल के साथ उड़ते हुए कंजुआ डैम तक पहुंच जाते हैं और यही कंजुआ डैम क्वीन सिबेत काने का महल होता है। कंजुआ डैम रियल के किंजुआ डैम का बिगड़ा हुआ नाम है। किंजुआ डैम रियल में एल्गनी रिवर पर बना हुआ है, जो पेंसिल्वेनिया के वॉरेन काउंटी में है। अब यहाँ हम देखते हैं कि इतनी सदी बाद भी यह डैम बड़े अच्छे से चल रहा है और क्वीन एक म्यूजिक प्लेयर पर गाने सुनते हुए नहा रही है और कपड़े पहन रही है। अब यहाँ क्वीन तैयार होने के बाद अपने लोगों को बोलती है कि मुझे प्रेयर करनी है तो सब लोग इस रूम से बाहर चले जाओ। नौकरों के बाहर जाने के बाद हम देखते हैं कि क्वीन प्रेयर के नाम पर फिंगरिंग या फिर फीमेल मास्टरबेशन कर रही है और फिर आखिर में फिंगरिंग करने के बाद वो उन्हीं उंगलियों को चाटते हुए ऊपर की तरफ फूंक मारते हुए आमीन बोलती है।
अब इस सीन से हमें ये बात पता चल जाती है कि क्वीन कुछ ना कुछ बड़ा झोल कर रही है और वो अपनी जनता और अपने लोगों को बेवकूफ़ बना रही है। अब इसके बाद क्वीन के पास तमाती जून का मैसेज आता है और क्वीन इस मैसेज को पढ़ने के बाद अपनी रॉयल काउंसिल के पास जाती है और उन्हें भी ये मैसेज पढ़ाती है। और अब जैसे ही सब इस मैसेज को पढ़ लेते हैं तो उसके बाद क्वीन सबसे सलाह मांगती है और फिर काउंसिल के एक मेंबर फिजिशियन से पूछती है कि क्या जेरामेरेल के बच्चों के अंदर भी शैतानी रोशनी की शक्तियाँ होंगी? शैतानी रोशनी से यहाँ पर क्वीन का मतलब होता है देखने की पावर। फिजिशियन बोलता है कि मुझे नहीं पता, जेरामेरेल सिर्फ़ एक इंसान था, वो हमारे यहाँ पर महल में खाना परोसने का काम करता था और उसने जो आपको आपकी शक्तियों के बारे में बताया वो सिर्फ़ एक कोशिश होगी अपनी रानी के करीब आने की और हमें जेरामेरेल पर इतना ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि हमारे राज्य के अंदर मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं, नदी की पवित्र शक्ति कमज़ोर पड़ रही है, लोग बोल रहे हैं कि भगवान की कृपा हमारे ऊपर से कम हो रही है। तो मैं तो आपको ऐसे नाजुक हालातों में यही सलाह दूँगा कि हमें हमारे सभी ताकतवर सोल्जर्स को वापस बुला लेना चाहिए। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि असल में क्वीन लोगों से झूठ बोल रही थी और ये कह रही थी कि नदी के पानी को उसकी पावर्स ने रोका हुआ है, जबकि असल में जेरामेरेल ने क्वीन को डैम को कैसे यूज़ करा जाता है ये सिखाया था और इसी वजह से क्वीन को ये बात पता थी कि जो वो कर रही है वो कोई भगवान की शक्ति नहीं, बल्कि वो पुराने इंसानों की बनाई गई मशीन है। क्वीन डैम की मशीन को भगवान से बात करने का ज़रिया बताती थी और खुद को भगवान का भेजा गया दूत बोलती थी और क्योंकि ये बात सच नहीं थी तो इसी वजह से क्वीन को इस बात का डर था कि शायद कभी फ्यूचर के अंदर जेरामेराल वापस आएगा और वो लोगों को सारी सच्चाई बताकर क्वीन को तख्त से गिरा देगा। और इसी वजह से क्वीन ने किंगडम के अंदर बिगड़ते हुए हालातों के बावजूद भी अपनी सेना को वापस बुलाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये समझा कि वो अपनी सेना को जेरामेरेल की खोज में लगा दे ताकि उसकी सेना जेरामेरेल को खत्म कर दे और क्वीन का राज हमेशा के लिए राज बनकर रह जाए। अब फिजिशियन की बात सुनकर क्वीन सबको झुकने के लिए बोलकर काउंसिल मेंबर जी को बोलती है कि जी तमाती जून को मैसेज भेजो और उससे कहो कि अब उसे जेरामेराल के साथ साथ उसके बच्चों को भी ढूंढना है और उन्हें मार देना है। अब एक तरफ़ तो ये सब चल रहा था, वहीं दूसरी तरफ़ मागरा विलेज के लोगों को बता रही थी कि जेरामेराल के पास देखने की पावर है। उसने मुझे बताया है कि जिन्हें हम भगवान की हड्डियाँ समझकर उनके हथियार और टूल बना रहे हैं, वो असल में भगवान की हड्डियाँ नहीं है और ना ही उन्हें भगवान ने बनाया है। यहाँ बात हो रही है मेटल से बने हुए हथियारों की, लाइक जैसे रॉड या फिर कुछ भी पुराने इंसानों का बना हुआ कोई भी हथियार जो मेटल का बना हुआ हो, जिससे हमला करा जा सके या जो काम में इस्तेमाल में लाया जा सके। वो आगे बोलती है कि उसने मुझे ये भी बताया है कि जिन समतल पहाड़ों को हम महसूस करते हैं वो इंसानों ने ही बनाए हैं। हमारे जैसे पुराने इंसानों ने जो देखने की अपवित्र शक्ति रखते थे, जेरामेराल ने मुझे बताया था कि अगर हम उसके दिखाए रास्ते पर गए तो हमें एक स्वर्ग जैसी ज़मीन मिलेगी जहाँ कोई नहीं आ पाएगा और वहाँ वो सब कुछ होगा जो हमें जीने के लिए और आराम से ज़िंदगी बिताने के लिए चाहिए होगा। अब यहाँ समतल पहाड़ों से मतलब है बिल्डिंग या फिर रोड। अब इतना बोलने के बाद सब उस रास्ते पर चलने लगते हैं जिस रास्ते के बारे में जेरामेराल ने पेरिस को बताया था। पेरिस जेरामेराल के बताए हुए इंस्ट्रक्शंस और मैसेजेस को फॉलो करते हुए काफ़ी दूर पहाड़ों को क्रॉस करने के बाद तीस दिन तीस रातों तक नदियों में चलने के बाद और कई झरनों को क्रॉस करने के बाद फाइनली पूरे विलेज के साथ उस ज़मीन पर आ जाती है जिस जमीन को जरा मिराल ने विलेज वालों के लिए तैयार करा था, ये जमीन सपाट थी, उपजाऊ थी और यहाँ पर खेती करना बहुत ज्यादा आसान था। साथ ही यहाँ पर पानी या फिर मछलियों की भी कमी नहीं थी क्योंकि बगल में ही नदी थी और यहाँ पर जरा मिराल ने कई सारी लकड़ियों को काट के भी रखा हुआ था और ये लकड़ियां इतनी सारी थी कि पूरा का पूरा गांव अपने रहने के लिए घर बना सकता था। ये पूरी जगह विलेज वालों के लिए स्वर्ग से कम नहीं थी और पूरा विलेज जरा मिराल की वजह से ही इस स्वर्ग के अंदर रहने वाला था। अब इसके बाद बाओबोस वापस उसी रास्ते पर जाता है जहां से वो चलकर इस समतल जमीन तक आए थे। वो वापस रास्ते पर जाकर उन सभी सबूतों को मिटा देता है जिनकी मदद से कोई भी या कभी भी उनकी उस समतल जमीन तक पहुंच सकता हो। और अब इसके बाद हम देखते हैं कि बाओबोस अपने दोनों बच्चों को गोद में लेकर सूरज की गर्माहट को महसूस कर रहा होता है और गर्माहट को महसूस करते हुए फ्यूचर में सब कुछ सही होने की उम्मीद करने लगता है। और अब इसी के साथ ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो क्या एल्केनी विलेज और बाओबोस के बच्चे इस समतल जमीन पर सुरक्षित रह पाएंगे? क्या होगा तमाती जून और क्वीन का अगला कदम? और अब कैसे लेगा गैदर बख्श अपनी मां की मौत का बदला? और आखिर में सिर्फ एक ही सवाल, कौन है ये जरा मिराल? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए देखते रहिए we explanation movie in Hindi.